नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
नमस्कार, मैं हूं अनिल पांडे। SW 24 news Madhyapradesh पर नेताजी हाजिर हो कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं। आज हमारे साथ कार्यक्रम में चर्चा के लिए मौजूद हैं खरगोन के विधायक और क्षेत्रीय कांग्रेस के हम कहें दबंग नेता, सक्रिय नेता रवि जोशी जी। रवि जी, आपका स्वागत है चैनल पर। आज हम रवि जोशी जी से प्रदेश के राजनीतिक मुद्दे, क्षेत्रीय समस्याएं, कोरोना को लेकर जो विरोधाभासी चीजें हुई, कुछ हो सका, कुछ ना हो सका, कुछ अभी भी शेष रह गया है, इन सारे विषयों पर हम बात करेंगे। साथ ही हम खरगोन मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर भी उनसे उनका मत जानने का प्रयास करेंगे। रवि जी, दो वर्ष से ज़्यादा गुजर चुका है प्रदेश में आपके विधायक के कार्यकाल को लेकर, माफ कीजिएगा, क्षेत्र में। इस दौरान जब आप विधायक बने थे तो काफ़ी कुछ आपने बातें की थी और इस क्षेत्र के लिए आप बहुत सी चीज़ें करना चाहते थे, बहुत प्रगति को लेकर आपने कुछ विचार बनाए थे। बीच में एक अरसा कांग्रेस की गवर्नमेंट आई, फिर वापस बीजेपी की आई। इस घटनाक्रम के दौरान आपने जो क्षेत्र की प्रगति के लिए जो भी मंसूबे बनाए थे, तो आज आप अपने आप को कहाँ खड़े पाते हैं?
निश्चित ही खरगोन की जनता को जो वादे किए थे उसमें से कुछ वादे तो पूरे हो चुके हैं, कुछ वादों पे काम चल रहा है और कुछ वादे ऐसे हैं कि जो जनता जो बोलेगी वो हम उस वक्त करेंगे। हमने जो नहीं कहा है वो भी जनता अगर बोलेगी तो हम बखूबी पूरी ताकत के साथ सरकार से लड़के वो काम कराएंगे। हमने कहा था किसानों को सिंचाई के लिए नर्मदा जी का पानी मिले, वो पानी जैसी सरकार बनी, हमने एक महीने के अंदर किसानों को सिंचाई के लिए बी आर थ्री का पानी किसानों को सिंचाई के लिए पहली बार उपलब्ध कराया। वो उस वक्त लाइन डली, उसके पूर्व जो सरकार थी उस वक्त के अड़तीस किलोमीटर की पाइपलाइन रोज रोज फूट जाया करती थी, तालाब फूटा हुआ था, उसके लिए रिनोवेट के लिए हमने सवा सौ करोड़ रुपए सरकार से मंजूर कराए। पाइपलाइन का पूरा सुधार का कार्य अंतिम चरण में है, तालाब पूरा सुधर चुका है। आने वाले समय में जितने किसानों को पानी मिल रहा था उससे दस गुना किसानों को उस योजना का लाभ मिलेगा। उसके बाद साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए की कठोर हमने कोंडापुरा से एक पाइपलाइन जिसको पीपरी पाइपलाइन बोला जाता है वो मंजूर कराई, उसका काम चल रहा है। वो हमारा लक्ष्य था कि हम दो हज़ार बाईस में किसानों को उसका पानी किसानों को खेती के लिए सिंचाई के लिए देंगे, साथ में उसमें पड़ने वाले गांव को पेयजल के लिए। मेरा एक सोच था कि ये पाइपलाइनों का पानी जो हम लिफ्ट इरिगेशन योजनाएं बना रहे हैं, इनका पानी रास्ते के तालाब, रास्ते की बावड़ी, रास्ते के नदी नालों सब में छोड़ा जाए तो जिन किसानों के खेतों में हम लिफ्ट इरिगेशन के माध्यम से पानी नहीं पहुंचा सकते, वो किसान भी नदी नाले और तालाबों से पानी लेकर अपनी खेती सिंचित कर सकता है और लाभ अर्जित कर सकता है। इस, इस सोच को लेकर हमने ऐसी योजनाएं बनाई हैं। निश्चित ही अगले वर्ष तक वो पूर्ण हो जाएगी और किसान प्रफुल्लित होगा। किसान जब अपने सूखे खेतों में सिंचाई के लिए पानी नर्मदा जी का देगा, गांव में सूखे कंटकों जब पानी नहीं है आज और सूखे कंटकों जब नर्मदा जी का अगले साल गर्मी में पानी पिएगा तो धन्यवाद देगा। इस सोच को लेकर हमने ऐसी योजनाएं कही। विशेषकर खरगोन के शिक्षा क्षेत्र में हमारा वादा था कि कहीं हम व्यावसायिक पाठ्यक्रम चालू करें, लॉ कॉलेज की बिल्डिंग हम बनवाएं, ताकि खरगोन में बीजेपी की सरकार के समय एक हमारे पास सौगात थी, पचास वर्षों से लॉ कॉलेज चलता था, वो पिछली सरकार ने बंद कर दिया था। उसके लिए साढ़े पाँच करोड़ रुपए मंजूर करा के लाए और वो कॉलेज का निर्माण चल रहा है और जल्दी से अगले शिक्षा सत्र तक वहाँ लॉ कॉलेज हम चालू कर देंगे। कई सारी योजनाएं, और हम तो वो बोलते हैं कि जनता जो योजना जब बताएगी जब हम उसके लिए तैयार हैं लड़ने के लिए और करने के लिए।
रवि जी, सही कहा आपने, जो निमाड़ क्षेत्र है, खरगोन जिला है, आपका जो विधानसभा क्षेत्र है, मूल रूप से यहाँ किसानों किसानों की आबादी बसती है और पानी उनकी प्रमुख समस्या रही है और आपके कार्यकाल में काफ़ी कुछ हद तक उसमें सुधार आया और आगे भी आ रहा है। वर्तमान में जो खरगोन जिले की हम बात करें और आपके राजनीतिक जीवन में आपको विधायक न रहते हुए भी बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां पार्टी ने दी है और वर्तमान में भी आपके पास कई जिम्मेदारियां हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि खरगोन जिले में या निमाड़ क्षेत्र की ही बात करें हम तो कांग्रेस का जो संगठनात्मक ढांचा है वो तितर बितर नजर आ रहा है। कुछ आंदोलन हो भी रहे हैं, रवि जोशी जी सक्रिय हैं, रवि जोशी जी का जनाधार है तो उनके क्षेत्र में वो आंदोलन दिख रहा है, लेकिन व्यापक जो कांग्रेस जो व्यापक रूप से आंदोलन करती थी वो पिछले आठ दस वर्षों से कहीं खो सा गया, विपक्ष की भूमिका में कुछ कमजोर नजर आ रही।
आप आठ दस वर्षों की बात कर रहे हो, 2018 के अंदर खरगोन बड़वानी की 10 में से 8 सीटें कांग्रेस ने जीती, एक निर्दलीय कांग्रेस के सहयोगी हैं वो जीते, 10 में से एक भाजपा जीती। आंदोलन करने का प्रश्न ही नहीं, समय समय पे जनता के लिए, जनता की समस्याओं के लिए, जनता की आवाज़ बनकर कांग्रेस पार्टी के लोग खड़े रहे, जब भी ये 10 में से 8-8 और 9-9 लोग हम जीत के आए हैं। रही बात, पिछले एक वर्ष से हमारी सरकार नहीं है, एक वर्ष से कोरोना की गाइडलाइन है, ऐसी कोई समाधान, कोई समस्या आती है तो उसका समाधान हम, हम हमारे पैमा, पैमा, स्तर पर बगैर आंदोलन करे, उस समस्या का समाधान कराते हैं। और आज विधायक हैं, इसके पहले विधायक नहीं थे, जब भी बड़ी ताकत के साथ लोगों की समस्याओं का समाधान कर रहे थे। आंदोलन की आवश्यकता होगी तो निश्चित ही आंदोलन भी करेंगे और ऐसा ऐतिहासिक आंदोलन करेंगे कि खरगोन का इतिहास पुनः लिखा जाएगा उस आंदोलन से।
आ, मैं आपको रोकना चाह रहा हूँ बीच में। अभी पूर्व जो युवक कांग्रेस के जिला अध्यक्ष थे राजेंद्र रघुवंशी जी, जो अविभाजित खरगोन बड़वानी के अध्यक्ष थे, एक वरिष्ठ कांग्रेसी आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर राजनीति में वो चले हैं। अभी उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें वो इस बात को लेकर के दुख जाहिर कर रहे हैं कि वर्तमान में जो नियुक्तियां हो रही हैं संगठन में, जो संगठन कार्य कर रहा है, कहीं ना कहीं कुछ लोगों के हाथों की कठपुतलियां बन गया है और वो अपनी चला रहे हैं उसमें। ऐसी स्थिति में जो आम कार्यकर्ता है वो तो ठगा सा महसूस कर रहा है और एक एक बड़े बड़े नेता के ये दुख हैं।
देखो, राजेंद्र यादव, राजेंद्र रघुवंशी जी हमारे पुराने युवक कांग्रेस के साथी हैं, जुझारू है, क्रांतिकारी कांग्रेस के कार्यकर्ता है। उनका क्या वीडियो है मैंने तो नहीं देखा, लेकिन किसी कांग्रेस के कार्यकर्ता को मान सम्मान में कमी नहीं है तो उसके लिए मैं व्यक्तिगत रूप से अपने आप को जिम्मेदार मानता हूँ। उस कार्यकर्ता का सम्मान बना रहेगा, इसकी लड़ाई मैं लड़ूंगा।
आपकी चर्चा होगी इस विषय को लेकर उनसे?
चर्चा हमेशा होती रहती है, इस विषय पे चर्चा अभी तक नहीं हुई। आपने कहा एक दो दिन पहले वीडियो आया, निश्चित ही मैं अपनी तरफ से उनसे फ़ोन पे बात कर लूँगा कि ऐसे कोई कार्यकर्ता है कि जिनके मान सम्मान में अगर वो बड़वानी ज़िले का भी है तो निश्चित हमारा दायित्व है कि बड़वानी ज़िले के कांग्रेस के कार्यकर्ताओं का, बड़वानी तो ठीक, खरगोन ठीक, प्रदेश में कहीं भी कांग्रेस के कार्यकर्ता अपने आप को ठगा सा अगर आप कह रहे हैं कि महसूस कर रहा है तो उसको ठगा महसूस करने की ज़रूरत नहीं, उसका मान सम्मान बनाए रखने का हमारा अपना दायित्व है।
आप जैसे व्यक्ति को संगठन में ये भूमिका निभाना ही पड़ेगी। फिलहाल में ही आपको अभी दो दिन पहले ही इंदौर ग्रामीण क्षेत्र का कांग्रेस का प्रभारी नियुक्त किया गया है, बधाई उसके लिए हमारी तरफ से। और ये ही दिखाता है कि आप ये जो संगठन में किसी प्रकार को लेकर विरोधाभास है, असंतुष्ट है, तो आप स्वाभाविक है उसको करेंगे और ये आपकी जिम्मेदारी भी बनती है। अब हम बात करें कोरोना काल को लेकर, तो कोरोना काल में रवि जी आपने अपने फंड से, विधायक निधि से काफ़ी कुछ दिया। कई जो कमियां थी उन कमियों की पूर्ति के लिए आपने लोगों को भी इकट्ठा करा, काफ़ी सहयोग दिया। प्रशासन, जनप्रतिनिधि आपस में समन्वय बना के चलने का प्रयास करते रहे। मैं ये जानना चाहता हूँ कि इस पूरे समय में बहुत सी कमी रही, प्रदेश सरकार की ओर से क्या आपको किसी प्रकार की कोई आर्थिक या कोई कोई इमदाद मिली जिससे इस क्षेत्र के लोगों को कोरोना से लड़ने में मदद मिल सके?
पहले तो आपने इंदौर का प्रभार वाले विषय पर बधाई दी है, उसके लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। और निश्चित ही जो काम करने वाला होता है उसको जवाबदारी मिलती है।
अभी काम करने का अवसर है, क्षमताएं हैं, ऊर्जाएं हैं, इसलिए पार्टी ने वो अवसर दिया है, उसके लिए आपको पुनः धन्यवाद। रही बात आपने कोरोना काल के प्रथम और द्वितीय चरण की बात करी है, तो प्रथम चरण को तो मैं आपको बता दूं कि प्रथम चरण जब चला तो कोरोना की महामारी पहली बार आई, हम समझ ही नहीं पाए थे। लेकिन प्रथम चरण की समाप्ति के बाद देश के प्रधानमंत्री बार-बार यह बोलता था कि कोरोना को हमने इस देश से ख़त्म कर दिया। हम लोग मुगालते में थे। प्रधानमंत्री जी ने कहा ताली बजाओ, ताली बजाई, थाली बजाओ, थाली बजाई। उन्होंने कहा टार्च मोबाइल की लाइट चालू करो, जनता ने वो बताया। और जब प्रधानमंत्री जी ने बोला कोरोना ख़त्म, तो हमने विश्वास कर लिया कि कोरोना ख़त्म हो गया है। लेकिन विश्व लेवल पे जिस तरीके से दूसरी लहर आई, उस लहर को हम उसकी तैयारी भी नहीं कर पाए थे। इसलिए नहीं तैयारी प्रशासन कर पाया, सरकार इसलिए तैयारी नहीं, मेरे को जहाँ तक लगता है कि जब प्रधानमंत्री जी ने कह, कह दिया ख़त्म तो हो सकता ख़त्म हो गया। लेकिन जब दूसरी लहर आई, हमारी तैयारी नहीं थी, हमारे पास ऑक्सीजन के साधन नहीं थे, अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड नहीं थे, वेंटिलेटर नहीं था, अस्पतालों में डॉक्टर नहीं थे, अस्पतालों में दवाई नहीं थी, रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं थे, और ज़रूरतमंद जो चीज़ें होती वो नहीं थी, स्टाफ नहीं था। ऐसी तमाम चीज़ों की लड़ाई, कोरोना जैसी महामारी का दूसरा दौर जब आया तो हमको बड़ा ठगा सा महसूस कर रहे थे हम कि हमारी सरकार ने अगर इस लड़ाई के लिए पहले से तैयारी कर ली होती, अस्पतालों में ऑक्सीजन बेड की, डॉक्टर्स की, दवाई की, इंजेक्शन की, स्टाफ की, तो ये दिन जो हमने अपनों को दूसरी लहर में खोया है, ऐसा लगता कि हम अपनों को नहीं खो पाते। टीकाकरण पे जोर होना चाहिए, टीका अधिक से अधिक लोगों को जल्द से जल्द लगना चाहिए। हमारा लक्ष्य होना चाहिए कि हम तीन महीने के अंदर पूरे निमाड़ क्षेत्र में टीकाकरण को ख़त्म कर दें। इस मात्रा ने, इस मात्रा में सरकार ने हमको टीके उपलब्ध कराना चाहिए। रही बात टीकाकरण को गांव-गांव ले जाने की आवश्यकता है। जो लोग टीके लगाने से डर रहे, उनके डर को प्रशासन के द्वारा, जिला चिकित्सालय और टीकाकरण की टीम के द्वारा उस डर को दूर करके लोगों को टीके लगाएंगे तो निश्चित ही हम सुरक्षित रहेंगे। रही दूसरी लहर में कई चीज़ों की कमियां जो आपको मैंने बताई कि सरकार की तरफ से कोई तैयारी नहीं थी, उसको तो हम लोग विधायक लोग अगर आपदा संबंधन प्रबंधन समिति में नहीं होते और लाखों रुपए अगर हम नहीं देते तो इस दूसरी लहर को हम ढंग से नहीं लड़ पाते। हमने अपनों को खोया है। हमको आज दर्द है कि खरगोन क्षेत्र के हजारों लोगों को हमने खो दिया है। मैं उन सबको मेरी ओर से श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और आने वाला ऐसी कोई भी कोई लहर नहीं आए जिसमें हम अपनों को खोएं।
तो आपने रवि जी कहा संसाधनों को लेकर, जब पीक पर थी दूसरी लहर उस समय खरगोन जिला चिकित्सालय को एक ऑक्सीजन प्लांट स्वीकृत किया गया।
उसका भूमि पूजन हुआ, कहा ये युद्ध स्तर पर तैयार होगा। सांसद महोदय ने कहा कि पंद्रह दिन में ये तैयार हो जाएगा। जिला चिकित्सालय से भी जो प्रभारी थे उन लोगों के भी बयान आए, अभी भी वो काम नहीं कर पा रहा है। तो आखिर ये तारीखें कब तक चलेगी? क्या हम तीसरी लहर का फिर इंतजार कर रहे हैं?
निश्चित ही तीसरी लहर के पहले हमारी सारी तैयारियां होना चाहिए। उस तैयारियों पे आपदा प्रबंधन की एक बैठक में दो बार बैठकों में चर्चा भी हुई, शिशु रोग विशेषज्ञों से चर्चा भी हुई कि दुनिया का यह मानना है कि तीसरी लहर आएगी तो 10 साल से 18 साल के बच्चों पे अधिक प्रभाव होगा, अधिक उनको डैमेज करेगी, इसलिए उस शिशु रोग विशेषज्ञों की टीम से भी बात हुई। रही बात तीसरी लहर के आने के पूर्व हमको इतना सजग होना चाहिए कि हमने अपनों को अब खोने का काम नहीं हो, उसके पहले शासकीय मशीनरी में इतना अस्पताल के अंदर इतनी व्यवस्थाएं हो जाए कि अब किसी प्रकार की कोई कमी नहीं रहे। मूल प्रश्न आपने जो करा कि ऑक्सीजन प्लांट का दो महीने पूर्व प्रभारी मंत्री ने, डेढ़ महीना हुआ है, डेढ़ महीने पूर्व प्रभारी मंत्री ने कहा कि सात दिवस के अंदर ऑक्सीजन प्लांट चालू हो जाएगा, खरगोन को पिचासी लाख रुपए के ऑक्सीजन प्लांट की एक सौगात मिलेगी। लेकिन मेरे को आज दिल पे पत्थर रख के इस बात को बोलना पड़ रहा है कि शासन के लोग, बैठे हुए लोग बोलते कुछ हैं, करते कुछ हैं। केवल एक ओटला बना लेने से, एक फाउंडेशन बना लेने से ऑक्सीजन प्लांट का सात दिवस के अंदर ऑक्सीजन प्लांट चालू नहीं हो गया। सरकार में बैठे हुए लोगों को, प्रशासन में बैठे हुए लोगों को ऑक्सीजन प्लांट यथाशीघ्र लगवाकर खरगोन जिला चिकित्सालय में जो सबसे बड़ी कमी रही है पिछली दूसरी लहर में, उस कमी को दूर करके तीसरी लहर की पूरी तैयारी में ऑक्सीजन प्लांट चालू करना चाहिए। आज से पाँच दिवस, चार पाँच दिवस पूर्व जब बैठक हुई थी आपदा प्रबंधन की, मैंने बड़ी ताकत के साथ उसमें प्रश्न रखा कि ऑक्सीजन प्लांट का हम महीने, सवा महीने, डेढ़ महीने से सुन रहे हैं कि खरगोन को सौगात मिली है, कब आएगा ऑक्सीजन प्लांट, कब लगेगा? तो उसके लिए हमने माननीय कलेक्टर महोदय को अधिकृत किया है कि वो जो एजेंसी या प्लांट लगाने वाले की, वो और जिला चिकित्सा अधिकारी दोनों मिलकर बात करेंगे और जल्दी से जल्दी प्लांट लगा के खरगोन की जनता को एक सौगात देंगे। वो तीसरी लहर आने के पहले हम उस तैयारी में रहेंगे कि वो लहर आती है तो जो कमियां हैं उसको दूर करने का प्रयास करेंगे।
आ, मुझे याद है पिछले एक इंटरव्यू में आपसे मैंने इसी को लेकर चर्चा की थी और मध्यप्रदेश के वो आप पहले विधायक थे किसी भी राजनीतिक दल के जिसने सबसे पहले 45 लाख रुपए कोरोना पीड़ितों की मदद के लिए खरगोन विधानसभा में दिए थे। उसके बाद ये सिलसिला चल निकला और प्रदेश में काफ़ी विधायकों ने बड़ी आगे बढ़ करके मदद की और इसके लिए हम आप, फिर आपको फिर धन्यवाद देते हैं कि बहुत ही अच्छा आपने कार्य किया।
लेकिन देश में ये देखा जा रहा है, प्रदेश में भी ये देखा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी की ओर से या कांग्रेस के जो वरिष्ठ नेता हैं वो बार बार ऐसे स्टेटमेंट देते हैं जिससे भाजपा को ये मौका मिल जाता है कि ये टीके को गलत बता रहे हैं, लोगों को भ्रमित कर रहे हैं। और जब एक सवाल पूछा जाता है कि क्या आपने टीका लगवाया, तो वो जवाब देने से दूर हटते हैं। क्या रवि जी आपने टीका लगवाया?
मैं निश्चित ही, मैंने दोनों टीके लग चुके हैं मेरे को। और मैं तो आपको, आपने टीकाकरण पे प्रश्न ही नहीं करा, उसके पहले बोला कि टीकाकरण पे जोर होना चाहिए।
जी।
टीके सरकार पास नहीं है, इसलिए वो कांग्रेस के मत्थे इस आरोप लगाती है कि कांग्रेस भ्रमित कर रही। मेरे को एक वीडियो बताएं कि कांग्रेस के इस नेता ने बोला कि टीका गलत है, टीका नहीं लगाएं। टीकाकरण पे माननीय कमलनाथ जी ने खुद ने टीके लगवाए, हमने लगाए और टीकाकरण पे हमारा जोर है। लेकिन सरकार की पोल खुल गई कि उसके बाद टीके की व्यवस्था नहीं, इसलिए वो कांग्रेस के मत्थे ऐसी बातों को मर रहे हैं कि सब टीकाकरण पे भ्रम फैलाया जा रहा है। किसी प्रकार का भ्रम भ्रम नहीं। मैं तो कहता नौजवानों की नस्ल बचाना है तो नौजवानों को सबसे पहले टीके लगाना है। हमको हमारे बुजुर्गों का सम्मान बनाए रखना, घर में अवश्य, घर में है कि हमारे बुजुर्ग रहें, उनका टीकाकरण होना चाहिए। और मैं तो कह रहा हूँ अट्ठारह साल से कम उम्र के बच्चों को अगर टीका लग सकते हैं तो उसकी भी व्यवस्था अभी से करके उनको टीके लगाए जाए और उनको सुरक्षित रखा जाए। टीकाकरण पे जोर होना चाहिए।
राजनीतिक मुद्दों पर और कोरोना पर हमने अभी चर्चा की विधायक रवि जोशी से। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि कांग्रेस टीकाकरण के विरोध में नहीं है, उल्टा भाजपा के पास टीकों की कमी है, इसलिए वो एक प्रकार से भ्रम फैलाकर कांग्रेस को दोषी बना रही। साथ ही उन्होंने जो स्थानीय स्तर पर खरगोन जिले में निमाड़ क्षेत्र में जो भी कांग्रेस नेताओं की नाराजगी है, उन्होंने कहा कि मैं स्वयं उनसे मिल करके उस नाराजगी को दूर करूंगा और उनका सम्मान होना चाहिए, ये भी स्वीकार किया उन्होंने। साथ ही उन्होंने दो साल के कार्यकाल में जो सिंचाई जल को लेकर एक बड़ा काम हुआ इस क्षेत्र में, उसे भी उन्होंने यहाँ गिनाया, बताया। और ये चर्चा इसी प्रकार से जारी रहेगी, लेकिन वक्त अभी फिलहाल एक छोटे से ब्रेक का, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए SW 24 news Madhya Pradesh.
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
मैं बबलू गुप्ता, अध्यक्ष प्रेस क्लब सेगांव, यह आह्वान करता हूं कि पश्चिम निमाड़ के आदिवासी बहुल जिले खरगोन मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज होना चाहिए। खरगोन जिला पहले भी बहुत सुविधाओं से वंचित रहा है, लेकिन मेडिकल कॉलेज इस जिले की मांग है, हम सब की मांग है और ये खरगोन मुख्यालय पर होना चाहिए।
खरगोन जिला आदिवासी बहुमूल्य क्षेत्र है। खरगोन ज़िले में हम भी आते हैं। खरगोन ज़िले में मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए, ये हमारा अधिकार है।
मुकेश पटेल, भाजपा मंडल अध्यक्ष सेगांव। जो जिला मुख्यालय पर मांग चल रही है मेडिकल कॉलेज को लेकर, वो जिला मुख्यालय पर ही रहना चाहिए, क्योंकि जिला मुख्यालय पे होने के से हमारे जो ग्रामीण क्षेत्र है उसको सुविधाएँ मिलेगी।
मैं राकेश पटेल, ग्राम सेगांव, तहसील सेगांव से ये आ, मांग करता हूँ कि हमारे ग्रामीण क्षेत्र की मांग के अनुसार खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज होना आवश्यक है।
खरगोन में मेडिकल कॉलेज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ आसपास से कॉलेज इधर इंदौर है, इधर सेंधवा है, तो मतलब बहुत बच्चे बहुत परेशान होते हैं, इसलिए खरगोन में मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए।
मैं पंढरीनाथ गुप्ता, सेगांव। जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज खुलना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आसपास के क्षेत्रों में ग्रामीण क्षेत्र होने से भी और यहाँ के बच्चों उनके पढ़ाई के लिए बहुत दूर इंदौर, भोपाल, जबलपुर जाना पड़ता है और इसके लिए हमारे क्षेत्र के सभी विद्यार्थी भी अच्छे जो होनहार है, पढ़ने लिखने में तेज है, वो भी मेडिकल के लिए भटकते हैं और उनका नंबर नहीं लगता है। इसलिए खरगोन जिला मुख्यालय पे एक मेडिकल कॉलेज होना अनिवार्य है और शीघ्र इसको स्वीकृति मिलना चाहिए।
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।
ब्रेक के बाद SW24 news के सभी दर्शकों का एक बार फिर से स्वागत है। स्टूडियो में हमारे साथ चर्चा के लिए इस समय मौजूद हैं खरगोन के विधायक रवि जोशी, जिनसे हम विभिन्न मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। एक मुद्दा है खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर। खरगोन में कोरोना के बाद ये देखा गया कि लोगों में मेडिकल कॉलेज स्थापना को लेकर जागरूकता बढ़ी, क्योंकि इसी निष्क्रियता के कारण जो पहले रही दो मेडिकल कॉलेज खरगोन से दूसरे जिलों में शिफ्ट हो गए। लेकिन इस बार एक जन आंदोलन सा खड़ा हो रहा है और जनप्रतिनिधि भी उसको पूरा समर्थन कर रहे हैं। विधायकों ने, कांग्रेस के विधायकों ने पत्र लिख कर दिए हैं। सांसद अभी पूरी तरह से अपनी स्थिति स्पष्ट नहीं कर पाए हैं, क्योंकि उन्होंने जिला मुख्यालय शब्द का अभी भी उल्लेख नहीं किया है। लेकिन प्रवक्ता और दूसरे जो भी भाजपा के नेता हैं वो इस बात को कह रहे हैं कि नहीं नहीं, इस बार जिला मुख्यालय पर ही होगा। रवि जी, आपका खरगोन जिले में मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेके क्या मत रहा और जन आंदोलन को आपका कितना समर्थन है? और आपने स्वयं देखा कि कोरोना काल के दौरान मेडिकल कॉलेज या जो भी स्वास्थ्य सुविधाएं थी वो कितनी हमको कम मिल पाई। एक मेडिकल कॉलेज न होने के कारण काफ़ी कुछ हमारा अंश जो है वो कट गया।
निश्चित ही आपका प्रश्न था खरगोन जिले को मेडिकल कॉलेज। मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस की सरकार थी 2019 में, कांग्रेस की सरकार प्रदेश में जब थी उसने खरगोन जिले को मेडिकल कॉलेज महेश्वर में एक सौगात दी थी। लोगों ने उस दौर में मेरे को कहा कि साहब ये मेडिकल कॉलेज खरगोन में होना चाहिए। मेरा सोच था कि बिल्कुल होना चाहिए खरगोन में, लेकिन जिले की एक विधायक जो प्रदेश में उस वक्त आदरणीय डॉक्टर विजय लक्ष्मी साधो चिकित्सा शिक्षा मंत्री होती थी, उनकी मेहनत से वो कॉलेज उनने महेश्वर में लिया था। तो इसलिए मेरा उस वक्त सोच था कि इंदौर मेडिकल कॉलेज 140 किलोमीटर दूर था, तो हमको 100 किलोमीटर बच रहे थे, 40 ही किलोमीटर जाना था, तो हमको मेडिकल कॉलेज मिल रहा था, तो मैं उस बात पे खुश था। लेकिन दुर्भाग्यवश भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, उसने वो मेडिकल कॉलेज के कैंसिल करके प्रदेश के कहीं और वो मेडिकल कॉलेज दिया। मैं इस झगड़े में नहीं पड़ना चाहता कि खरगोन का कॉलेज कहाँ गया। खरगोन का कॉलेज खरगोन में आए। अब महेश्वर की जगह जब कोरोना की पहली और दूसरी लहर हमने देखी तो ऐसा लगा कि खरगोन के अंदर भगवानपुरा, सेगावा, कसरावद, महेश्वर, मंडलेश्वर, सनावद, बड़वा, भीकनगांव, झिरनिया, पूरे जिले के मरीजों का प्रेशर, दबाव जो था वो खरगोन के अस्पताल पर पड़ा, जिला चिकित्सालय पर पड़ा। तो हमको अब लगता है कि आवश्यकता है मेडिकल कॉलेज की। तो जो महेश्वर के लिए स्वीकृत हुआ था, आपका कहना जिले में, अब मेरा जिले में नहीं, अब तो खरगोन के अंदर मेडिकल कॉलेज हो, ऐसा इस बात का प्रयास करें।
जी हाँ।
और जो संघर्ष समिति है उस संघर्ष समिति को मेरी पिछले दिनों भोपाल यात्रा हुई थी, मेडिकल कॉलेज के बारे में मैंने जिन लोगों से चर्चा करी, उन संघर्ष समिति के साथियों को मैंने उस मेडिकल कॉलेज के बारे में क्या प्रगति है अभी कहीं दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हमारा प्रयास है कि निश्चित हम खरगोन के अंदर मेडिकल कॉलेज खुलवाएंगे। खरगोन में जो स्वास्थ्य सुविधाओं में कमियां हैं उन कमियों को दूर करेंगे।
रवि जी, वर्तमान में हम अगर पॉलिटिकल प्रेशर या पावर की बात करें तो राज्यसभा सांसद जो है भाजपा से हैं, लोकसभा सांसद भाजपा से हैं और वो बड़वानी में भी मेडिकल कॉलेज खुलवाने की घोषणा कर चुके हैं। कैबिनेट मंत्री जो प्रदेश सरकार के हैं प्रेम सिंह पटेल, वो बड़वानी से हैं, सभी उसी जिले में हैं। वर्तमान में जो डंग साहब जो प्रभारी, कोरोना प्रभारी मंत्री हैं, उन्होंने कहा तो है, लेकिन कोई पत्र अभी तक जन संघर्ष समिति को सौंपा नहीं है। इस स्थिति में क्या ये प्रेशर इस कॉलेज को बड़वानी शिफ्ट नहीं कर देगा? चर्चा ये है कि थोड़े समय इस मामले को ठंडा करने के बाद फिर बड़वानी ले जाया जाएगा। और वर्तमान में जो पांच विधायक हैं, छह विधायक हैं, उसमें से पांच समर्थन में हैं भी, लेकिन उस पावर के आगे बताया जा रहा है कि वो बेदम हो जाएंगे।
देखो, कोई बेदम होने की आवश्यकता नहीं। भौगोलिक दृष्टिकोण से अगर देखें तो बड़वानी से डेढ़ गुना अधिक बड़ा जिला खरगोन है। खरगोन बड़वानी और खंडवा के मध्य में दोनों जगह से नब्बे नब्बे किलोमीटर दूर है।
भौगोलिक दृष्टिकोण से बड़वानी से अधिक है। मेरा बड़वानी मेडिकल कॉलेज को लेकर कतई विरोध नहीं होगा। मेडिकल कॉलेज बड़वानी में भी खुलना चाहिए, लेकिन खरगोन में पहले खुले, खरगोन में आवश्यकता है। खरगोन जिला मुख्यालय पे मेडिकल कॉलेज होना चाहिए। बड़वानी में खुले, वो वहाँ राज्यसभा सांसद, लोकसभा के सांसद, वहाँ के प्रेम सिंह पटेल मंत्री जी हैं, वो एक नहीं दो मेडिकल का कॉलेज लाए, निमाड़ अंचल को एक सौगात मिलेगी, मेरा उसमें कोई विरोध नहीं।
लेकिन रवि जी, आपने कहा कि विजय लक्ष्मी साधो तत्कालीन चिकित्सा शिक्षा मंत्री थी, उन्होंने उनके दम पर वो मेडिकल कॉलेज महेश्वर ले आई। वर्तमान में भाजपा के सांसद और मंत्री बड़वानी जिले से वो अपने दम पे ले आएंगे, तो आखिर खरगोन की जनता का साथ कौन देगा?
नहीं, जनता के दम पे हम खरगोन में मेडिकल कॉलेज लाएंगे। जनता हमारी साथ है और जनता के साथ हम हैं।
यानी आपका ये प्रण है कि जिला मुख्यालय पर ही अब
बिल्कुल, उस मेडिकल कॉलेज के लिए हमको क्या त्याग और बलिदान देना पड़ते पड़े खरगोन की जनता के लिए, उससे हम पीछे नहीं हटेंगे।
आ, आ, ये एक स्पष्ट संदेश आ, हमारे दर्शकों के लिए है कि खरगोन के विधायक रवि जोशी ने साफ साफ कर दिया है पूरी तरह से। आज तक जो भी जिस प्रकार की भी बातें चल रही थी उनको दरकिनार करते हुए उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि खरगोन जिला मुख्यालय पर ही मेडिकल कॉलेज की स्थापना होगी और इस इस लड़ाई में वो जन संघर्ष समिति के साथ खड़े हुए हैं, उनके साथ मिलकर वो संघर्ष के लिए तैयार हैं। उनका ये भी मानना है कि संघर्ष की स्थिति बनेगी नहीं और ये कार्य सुविधाजनक रूप से हो जाएगा, लेकिन आगे स्थितियां क्या बनेगी ये समय बताएगा। रवि जी, हम फिर कोरोना काल को लेकर के कुछ बातें करना चाहेंगे आपसे। कोरोना काल में जो हमारी क्षेत्रीय स्थिति है, आर्थिक रूप से कमज़ोर खेतीहर मजदूर हमारे यहाँ बहुतायत है, दूसरे जो है वो भी लगभग आर्थिक रूप से काफ़ी कमज़ोर है, आदिवासी बहुल जिला है, लोग छोटे छोटे मजरे टोले टप्पों में रहते हैं। सबसे बड़ी उनके सामने इस कोरोना काल में समस्या खड़ी हुई रोजगार की। रोजगार न होने से उससे बड़ी समस्या खड़ी हो गई भोजन की। आप लोगों के प्रयासों से, कई सामाजिक संगठनों के प्रयासों से शहरी स्तर पर तो ये होते रहा, लेकिन आसपास का जो क्षेत्र है ग्रामीण स्तर, उनको काफ़ी इसके लिए परेशान होना पड़ा। दूसरी बात, शासन ने जो अनाज राशन दुकानों के माध्यम से बांटने की बात की थी, जो उन्होंने कोटा पहुंचा रहे, जो भी कर रहे थे, आज देखा जाए तो राशन आज भी पूरी तरह मिल नहीं पा रहा है। गेहूं की जगह बाजरा थोड़ा मिला करके जो भी उन्होंने पहला उनका स्टॉक था उन्होंने ख़त्म किया, यानी कुल मिलाकर वो एक एक बोलना चाहिए एक औपचारिकता निभा रहे हैं। ऐसा क्यों एक एक गरीब व्यक्ति के साथ ऐसे समय में ये स्थितियां?
देखो, आपका एक प्रश्न में तीन प्रश्न थे। शहरी क्षेत्र का अलग था, ग्रामीण क्षेत्र का अलग था, राशन का था, भोजन का था, बहुत सारी चीज़ें आई।
जी जी।
मैं एक एक करके एक जवाब दूँ। लॉकडाउन लगा, मैं उस दौर में यहाँ नहीं था, दमोह उपचुनाव में था, ताबड़तोड़ भाग के आया, आपदा प्रबंधन समिति की बैठक में बैठा। शासन ने कहा,
नहीं, आपने वहाँ रहते हुए भी काफ़ी आर्थिक स्वीकृतियाँ दी थी और आपने ये भी कहा था कि मैं यहाँ हूँ लेकिन आपको जो भी लगे आप मुझसे बोले वो आपको वहाँ उपलब्ध होगा, और आपने कराया भी।
सबसे पहले मैंने वहाँ बैठे बैठे ऑक्सीजन के लिए सबसे पहले उसी दिन ताबड़तोड़ जैसी मालूम पड़ा कि ऑक्सीजन की कमी है, पाँच लाख रुपए रात को दस बजे कलेक्टर साहब से बात करी और उनको ईमेल करके एक पत्र दिया, स्वीकृति दी ताकि खरगोन की जनता को समस्या न आए और समस्या का समाधान हो।
जी
उसके बाद में लॉकडाउन जैसे ही लगा, खरगोन पहुंचा, आपदा प्रबंधन की बैठक में था, चर्चा हुई, आपने बाजरे की करी, उस पर बोल रहा हूँ। गर्मी अपनी चरम पे आ चुकी थी। बाजरा ठंड के दिनों में खाने की चीज़ है, ज़रूरतमंद लोगों को, गरीबी रेखा के नीचे वालों को, जिन लोगों की पर्ची लगी हुई थी उन लोगों को बाजरे का सप्लाई हो रहा था। मैंने आपदा प्रबंधन की बैठक में बड़ी ताकत से ये बात उठाई कि बाजरा गर्मी में कोई खाता नहीं, कोई पसंद करता नहीं। सरकार को पत्र लिखे, कलेक्टर महोदय को बोला कि आप सरकार को पत्र लिखो और ताबड़तोड़ डीओ लेटर उनने लिखा भी कि बाजरे की जगह गेहूं का वितरण होना चाहिए, क्योंकि आमतौर पे देखा गया है कि बाजरे को कभी कदार इस निमाड़ में शोक शोक साल भर में एक दो बार अगर कोई खाते हैं तो ठंड के दिनों में खाया जाता है।
जी।
लेकिन उसमें कलेक्टर के लिखने के बाद भी अभी भी बाजरे का वितरण हो रहा है। कई हजारों परिवार ऐसे हैं कि जिनको वो शासन की योजना का तीन महीने और दो महीने का लाभ अनाज का मिलना चाहिए, वो नहीं मिल रहा है। बाईस तारीख से शासन का पोर्टल बंद है। आ, बीच में केवल एक दिन के लिए पोर्टल खुला था, आज चौदह पंद्रह दिन होने आ गए हैं, आज दिनांक तक भी वो बंद है। आवेदन आदमी, गरीब आदमी आवेदन ऑनलाइन नहीं कर सकता, गरीब आदमी के पास मोबाइल नहीं है, मोबाइल है भी तो मोबाइल के माध्यम से उसको आवेदन नहीं कर सकता वो। कई लोगों ने, हजारों परिवारों ने अपनी अपनी पंचायत में, अपने अपने नगरीय निकाय में आवेदन दे रखे हैं, उन आवेदनों पे भी आज तक तो कोई विचार नहीं हो गया। हजारों परिवार ऐसे हैं कि जो जिनको शासन की योजना का तीन महीने और दो महीने का अनाज नहीं मिल रहा है। मैं आपकी इस न्यूज़ के माध्यम से मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री जी से मांग करता हूं कि जिन लोगों के आवेदन हैं या जिन जो लोग ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाए, उनको नहीं मालूम था कि ऑफलाइन भी हम नगरीय निकाय और पंचायतों में आवेदन कर सकते हैं, उनको आवेदन लेके पाँच महीने का राशन देना चाहिए। मजदूरों के हाथों को काम नहीं था, मजदूरों ने शासन के दिशा निर्देश का पालन किया, लॉकडाउन का पालन करा और इस तपती धूप में वो अपने घरों में रहे। आर्थिक नुकसान भी उनको हुआ, उनकी मजदूरी का भी नुकसान हुआ। तपती धूप में बिजली का बिल अधिक आया। मैंने एक पत्र माननीय मुख्यमंत्री जी को लिखा है, जो चीज़ आपने नहीं पूछी वो बताना चाहता हूं कि 1 जनवरी 2021 से लेके 31 दिसंबर 2021 तक का बिजली बिल मध्यप्रदेश के प्रत्येक उपभोक्ता का माफ़ होना चाहिए। बड़े लॉकडाउन की बड़ी सफलता के पीछे जनता का साथ था। जनता घरों में रही है। जनता को कई परिवार ऐसे हैं कि जिनको पाँच महीने का राशन भी नहीं मिला, उनको बिजली बिल अगर माफ़ हो जाता तो बड़ी राहत पब्लिक को, क्योंकि मध्यम वर्गीय की बात किसी ने नहीं करी। मध्यम वर्गीय को राहत, बिजली बिल माफ़ होगा तो मध्यम वर्गीय को राहत होगी।
रवि जी, बहुत सही बात कही कि मध्यम वर्गीय इस देश में हमेशा से नज़रअंदाज किया जाता रहा। जातिगत समीकरण, आरक्षण, इनके बीच में वो वर्ग जो है जिसके जो मध्यम वर्गीय कहलाता है इस देश में, वो बार बार नज़रअंदाज किया जाता रहा। और आपने एक बहुत अच्छी बात कही कि बिजली बिल जो है उससे उस मध्यम वर्गीय पे काफ़ी हद तक एक आर्थिक जो है उसको सहयोग मिल सकेगा और ऐसा होना भी चाहिए। आपने अभी तीसरे और चौथे लहर का भी बताया था, और इन इस इस समय जो स्थिति है, हम ये कह सकते हैं कि खरगोन जिले में, प्रदेश में कोरोना कंट्रोल में आ रहा है, लेकिन तीसरी और चौथी लहर कब आएगी ये कोई कह नहीं सकता। इस स्थिति में एक सवाल तो मेरा ये है कि आपने शासन से ऐसी कौन सी मांगें की हैं जिससे हम इसको पूरी तरह कंट्रोल रख सकें, जैसे ऑक्सीजन वगैरह बताई, इसके अतिरिक्त भी बहुत सारी चीज़ें आपने एज ग्रुप भी बताया कि पाँच से लेकर अट्ठारह साल के। और उसके अलावा मैं आपसे एक ये सवाल पूछना चाहता हूँ कि खरगोन शहर जो है, पिछला एक साल कोरोना के पहले से यहाँ सड़कों पे सीवर का काम चल रहा था, सड़कें खुदी थी, लोग बार बार कह रहे थे भैया ये कब बनेगी कब बनेगी। कंपनी जो है इतनी मदमस्त है, इतनी बेलगाम है कि वो गड्ढा खोदने के बाद उसको वापस भरना भी नहीं चाहती। खरगोन में कई जगह ऐसी हैं जो प्राण घातक हैं सड़कों पर। सीएमओ से कहा, कलेक्टर से कहा, सबसे कहा, क्या आपके संज्ञान में ये बात नहीं आई और आखिर ये उपचार इसका कब तक हो पाएगा?
निश्चित ही आपने पहली बात कही तीसरी लहर की। सारी व्यवस्थाएं अगर तीसरी लहर के पहले जिला प्रशासन, आपदा प्रबंधन समिति और जिला चिकित्सालय और चिकित्सालय से संबंधित सारे अधिकारी तीसरी लहर को देखते हुए सारी तैयारियां पहले से कर लें। मैंने पीडियाट्रिक आईसीयू तीस बेड का बनाने के लिए बोल दिया कि जितना पैसा लगेगा उसकी कमी नहीं आने दूंगा, पूरा पैसा तीस बेड का पीडियाट्रिक आईसीयू बने ताकि बच्चों की जो लहर का वैज्ञानिक लोग बोल रहे। पिछले दिनों मैंने चार पाँच दिन पहले महाराष्ट्र के मुंबई में और अहमदनगर में, मुंबई के अंदर आठ हज़ार आठ सौ मरीज, अहमदनगर में छः हज़ार तीन सौ बच्चे, इस तरीके से मरीज कोरोना के पाए गए, ये तीसरी लहर के संकेत है। तीसरी लहर आती है तो हम अगर हमारी तैयारी रहेगी तो निश्चित ही हम बखूबी तीसरी लहर से निपट पाने में सक्षम होंगे और पूरी ताकत से हम तीसरी लहर को निपटेंगे और किसी प्रकार की खरगोन शहरी, खरगोन की जनता को किसी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं आने देंगे। रही बात, आपने कहीं दूसरा एक प्रश्न पूछा कि खरगोन को एक सिविल लाइन की सड़कों की खुदाई पाइपलाइन डाली, खुदाई करने के बाद मरम्मत नहीं करी।
शहर की सड़कों, जी।
मेरी बड़े आपको बेबाक तरीके से बोलता हूँ कि मैंने कलेक्टर महोदय को बोल के तेरह सड़कों का रिन्यूअल का काम, रिन्यूअल नहीं, नए सिरे से उनको डामरीकरण जहाँ करना हुआ डामरीकरण, जहाँ सीमेंट कंक्रीट करना हो, तेरह सड़कों के टेंडर भोपाल से मंजूरी करा के ला के दिए और तेरह सड़कों के टेंडर लगे और काम करीब करीब पूर्ण हो रहा है। मैं बार बार कलेक्टर और सीएमओ खरगोन को बोलता हूँ कि जुलवानिया रोड पे बहुत बड़े पैमाने पे रोड खराब हो चुकी है, रोड को तत्काल, मैं तो कल समय लूँगा कलेक्टर महोदय से और चर्चा करूँगा कि उस रोड का पेचवर्क तत्काल कराएं, उसके बाद उस रोड के निर्माण के लिए काम शुरू कराएं। और अगर इन रोडों को नई को सीवियर कंपनी और नगर पालिका नहीं सुधारेगी तो निश्चित ही हम जनता के साथ लेके धरना प्रदर्शन वो आंदोलन का समय नहीं है, पूरी ताकत से कलेक्टर से चर्चा करके इस विषय को भी हम शॉर्ट आउट करेंगे और खरगोन के पेच वर्क और रोडों को पेच वर्क के साथ साथ जहाँ नवीनीकरण होना है वह नवीनीकरण कराएंगे।
बहुत अच्छी बात कही आपने। और खरगोन शहर की जनता को इसका इंतजार लंबे अरसे से कर रही थी कि यहाँ की सड़कों का कम से कम अगर गड्ढे ना हो, नई ना बने तो कम से कम पेच वर्क तो हो जाए। लेकिन आप जो बता रहे हैं कि नई सड़कों का और कुछ जगहों पे निर्माण शुरू भी हो चुका है, एक अच्छी सौगात है ये खरगोन शहर की जनता के लिए। जा, जाने के पहले एक अंतिम प्रश्न मेरा, और इस समय जो ज्वलंत मुद्दा खरगोन में चल रहा है और जनता ये जानना चाहती है, क्योंकि आपके जो यहाँ पे अनुगामी हैं या आज इस क्षेत्र का आप नेतृत्व कर रहे हैं और ये जिला मुख्यालय है, आपका क्या संदेश है शहर की जनता के लिए मेडिकल कॉलेज को लेकर?
मेडिकल कॉलेज के लिए तो मैं पूर्व में बोल चुका हूँ कि क्या त्याग करना है, क्या बलिदान करना है, पूरी मेडिकल कॉलेज की लड़ाई लड़ेंगे। मेरा विषय महेश्वर और बड़वानी नहीं, मेरा विषय तो खरगोन जिला मुख्यालय पे जिला अस्पताल। मेरा एक कहना है कि कोई भी मेडिकल कॉलेज डलता है तो उसके लिए अस्पताल होना ज़रूरी है। तो खरगोन के अंदर ऑलरेडी हमारा 400 बिस्तर का अस्पताल जिला चिकित्सालय है। ढाई तीन सौ करोड़ रुपए में जो आज इतनी बड़ी बिल्डिंग, इतना बड़ा स्ट्रक्चर तैयार होता है, तो दो ढाई सौ करोड़ रुपए का स्ट्रक्चर हमारे पास तैयार है। सिर्फ हमको आवश्यकता है फैकल्टीज़ की। सबसे पहले राज्य शासन शासन इसकी स्वीकृति दे और फैकल्टीज़ हमारे यहाँ आ जाए, ताकि जो बड़ी चिकित्सा व्यवस्थाएं हमको मिले और हम तीसरी लहर से भी लड़ पाएँ और उस पर विजय पाएँ। ऐसी लड़ाई में हम मेडिकल कॉलेज को लेके सोचते हैं कि मेडिकल कॉलेज खरगोन में होना चाहिए।
खरगोन के विधायक रवि जोशी जी से हमने बहुत सारे मुद्दों पर बात करी और आने वाले समय में और भी मुद्दे होंगे जिन पर हम आपसे स्टूडियो में बात करेंगे। आज आप यहाँ स्टूडियो में पधारे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आप ने मेरे को बुलाया इसलिए धन्यवाद, लेकिन मैं आपके इस न्यूज़ चैनल के माध्यम से खरगोन की जनता से अपील करता हूँ कि तीसरी लहर का ईश्वर से कामना करें कि तीसरी लहर नहीं आए। अगर आती है तो जैसी दो बार लॉकडाउन में जनता ने सहयोग किया, इसी प्रकार तीसरी लहर में भी, और अभी भी लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। ज़रूरत हो, बहुत आवश्यक हो तो घर से निकले, निकलें तो बगैर मास्क न निकलें, और काम हो जाए तो हम भीड़ में एकत्रित न हो, हम हमारे घरों पे जाएं और सुरक्षित रहें, ऐसी मेरी इच्छा है। और तीसरी लहर को हराएं सब मिलकर। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
आज इस कार्यक्रम में विभिन्न मुद्दों पर हमने खरगोन विधायक रवि जोशी जी से चर्चा की और उन्होंने बड़ी बेबाकी से सभी मुद्दों पर अपनी राय दी। विशेष जो इस समय ज्वलंत मुद्दा चल रहा है खरगोन में मेडिकल कॉलेज की जिला मुख्यालय पर स्थापना को लेकर, उसमें उन्होंने स्पष्ट कर दिया है, बार बार कहा है कि अब ना खरगोन ना बड़वानी ना महेश्वर, अब वो बात करेंगे तो खरगोन जिला मुख्यालय पर मेडिकल कॉलेज की स्थापना को लेकर। इससे जो क्षेत्र की जनता है जो बहुत से सवालों का जवाब पाना चाहती थी, इस कार्यक्रम से हम समझते हैं कि उनके वो सवालों के जवाब उनको विधायक रवि जोशी जी के द्वारा मिल गए हैं। और आपके सवालों को लेकर हम आगे भी अपने कार्यक्रम में विभिन्न नेताओं से, जनप्रतिनिधियों से चर्चा करते रहेंगे। आज सिर्फ इतना ही, अब मुझे आज्ञा दीजिए, नमस्कार। देखते रहिए S W twenty four news Madhya Pradesh.
नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो, नेताजी हाजिर हो।